अब लोग निकल रहे हैं हम लोग मतलब मैं और आप सबी जस्पूर की और कि जस्पूर में एक प्रोग्राम और मीटिंग तो हम लोग फिलाल वहीं जा रहे हैं तो फिलाल फटाफट से चलते और अभी बज़रे हैं साड़े आठ खरीब और मुझे तस बज़े तक महुंचना है तो भाई मैं ज्यादा वीडियो तो बनानी पाऊंगा तो सीधे आप लिए चलता हूं जस्पूर की और तो हाइवे में थोड़ा सत्तरस सी चलते ना पता है नी चलता वही उसके बाद हम लोग यहां पर जस्पूर के बाहर खडए है पैट्रोल पंप में क्योंकि हमारी गाड़ी में पैट्रोल था थोड़ा कम तो हम सोचे इसकी कुरी टैंक ही फुल करवा लिया जाए तो इसमे यह देखो चार सो किलोमेटर करीब चल सकती है और एवरेज भी साही देरी है तेरा पॉइंट 6 की उसके बाद मैं यहां पर पहुंच जाता हूं ग्राम पंचा है ते जस्पूर के आप देखे सकते हो तो फिलाल मैं चलता हूं अंदर की और तो भाई मैं अभी प्रोग्रम चा मैं बताता हूं आपको काफी अच्छा लगता है देखने में भी और काफी सीखने में मिलती है तो फटावट से ज़्यादा बाते ना करते हूं मैं चलता हूं अंदर की और हमारे इस हॉल में हैगा प्रोग्राम और मीटिंग तो यहां पर भी पोस्टर वग्यरा बैया सब लगा रहे हैं और कुछ स्टूडेंट्स भी आ चुके हैं उसके बाद भाई यह नशा मुक्त भारत अभ्यान और यह नशीली दवाओं के लिए उसके बाद हमारे ससी मोहन सर्जी भी आ जाते हैं और यहां पर हम विबेकनन्द की पूजा करते हैं उनकी याद करते हैं उनक के अच्छे कर्मों को अच्छी चीजों को तो दोस्ति यहां पर प्रोग्रम चालू हो चुक है नशा मुक्त भारत के ओपर पर हमारे सस्पी सर्जी मोहन सर्जी कुछ अच्छी बात हैं हम लोगों को बताते हैं सभी स्टूडेंट्स भी हैं यहां पर बात करने हैं अच्छी बात करने के लिए कि हमें नशा नहीं करना चाहिए माई भारत की तरफ से और यहां पर फिर हम लोग देखने लग जाता है मूवी मतलब मूवी नहीं देख रहे हैं इसमें मतलब एक मैसेज है तो हम उसको बताने की कोशिश करते हैं कि इस वीडियो के पीछे हमको क्या समझ मैता है एक क्या मैसेज मिलता है इस थाइप का और पता है कि असाथ में यह भी सह रहता है रहा एंटर्टेंड्मेंट के साथ साथ नॉलेज भी मिल दाना तो काफी अच्छा रहता है उसके बाद भी हमारी एंट्री होती है रोफी इस दुनिया में सबसे बड़ा युद्धा होती है उसके बाद भाई हमें दिखा जाता चक्डे इंडिया का और इसमें बता जाता कि लड़किया भी ना किसी से कम नहीं है वो भी हर फिल्ड में अच्छा कर सकती है उनको भी इंपोर्टेंस देनी चाहिए स्टाइब का उसके बाद भाई हमें बाल विवा के बारे में बताया जाता है सब इस्टुएंट्स लोगों को बाल विवा नहीं करना चीए और आप यहां कोई बाल विवा करें किसी ग्राविंट शेतर में तो उनको समझाओ और बताओ उसके बाद हमारे सरसी ममन सर जो यहां के SSP है उनका एक सोट वीडियो दिखाया जाता है जिसमें नशे के ऊपर काफी अच्छा परचार किया गया है कि नशा नहीं करना चीए पब्लिक प्लेस में और उससे करने से क्या होता है तो आप खुद ही देखिए वीडियो अच्छा प्रोग्राम रहा काफी अच्छे बात सीखने को मिली और काफी अच्छा लगा तो फिर भाई अभी मैं यहां पे कर रहा हूं अपना साथ में डिनर और डिनर में बने हैं हमारे आच दाल और रोटी तो फटा-फट सबाई डिनर कर लेता हूं और फिरे आपको भी होप सही वीडियो पसंद आयों तो प्लीज लाइक एंड कमेंट कीजिए